ऑनलाइन ट्रेडिंग या ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट जैसे शब्द भले ही लुभावने और मुनाफा कमाने वाले लगे, लेकिन ज्यादातर कंपनी फर्जी तरीके से लोगों को ठग रहे हैं। कोतवाली स्थित साइबर नोडल शाखा में BALAGHAT निवासी एक युवती ने अपने साथ हुई इस तरह की धोखाधड़ी की शिकायत दर्ज की है।
दरअसल पीड़ित युवती को व्हाट्सएप ग्रुप पर N dot Barman dot com नामक ट्रेडिंग कंपनी का विज्ञापन आया, जिसमें कम समय में राशि को दोगुना से तीन गुना तक बढ़ाने की स्कीम बताई गई। युवती ने एक लाख पच्चीस हजार रुपये अलग अलग समय पर निवेश कर दिए, लेकिन कुछ समय बाद युवती को ठगी का पता चला। वहीं कोतवाली स्थित साइबर नोडल शाखा में पदस्थ आरक्षक चांदनी सांडेले ने बताया कि शातिर साइबर अपराधी व्हाट्सएप ग्रुप में N dot Barman dot com की लिंक भेजकर पीड़ित को इस वेबसाइट को विजिट करने की लालच देते हैं। इसके लिए बाकायदा अपराधी इस वेबसाइट में निवेश करने या कोई सामान खरीदने के लिए आईडी और पासवर्ड भी उपलब्ध कराते हैं। BALAGHAT निवासी एक युवती ने झांसे में आकर कम समय में ज़्यादा मुनाफा कमाने के चक्कर में धीरे धीरे करीब एक लाख पच्चीस हजार रुपये इस उम्मीद में निवेश कर दिए कि उन्हें कुछ समय बाद दोगुनी राशि मिल जाएगी, लेकिन युवती को न अपनी राशि का मुनाफा मिला और न ही मूलधन। पीड़ित ने साइबर नोडल शाखा में शिकायत दर्ज कराई है। आरक्षक चांदनी सांडेले ने बताया कि पुलिस फिलहाल वेबसाइट का डोमेन यानी वेबसाइट बनाने वाले की जानकारी जुटा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले भी शहर में इसी तरह का एक मामला सामने आ चुका है, जिसमें बॉस्टन इंडिया नामक एक कंपनी ने पैसे दोगुने तिगुने करने का लालच देकर कईयों को ठगा था। इसमें दो पीड़ित ने साइबर नोडल शाखा में शिकायत दर्ज कराई थी। वहीं इस मामले में भी एक लाख से अधिक रुपए का फर्जीवाड़ा सामने आया है।